सनातन धर में गीता ज्यंती का विशेश महत्व है मार्ग शीर्ष महा के शुकल पक्ष की एकादशी तिथी पर गीता ज्यंती हर साल मनाई जाती है इस दिन मोक्षदा एकादशी भी होती है धार्वेक मानेता है कि इस दिन भगवाने श्री क्रिश्ण ने महभारत युद से पहले अर्जुन को गीता का उपदेश दिया था कहते हैं कि जो लोग प्रते दिन गीता का पाठ करते हैं और बताए गए उपदेशों को जीवन में अपनाते हैं उन्हें मोक्षकी की प्राग्टी होती है गीता में बताई गई बाते व्यक्ति को मुख माया के जाल से दूर सफन्ता के मार्ग पर ले जाती है तो चलिए आपको बताते हैं कि गीता जोयन्ती की पुजा विधी क्या है बतादें कि इस बार गीता जोयन्ती 3 दिसम्बर को पड़ रही है गीता ज्यंते के दिन श्री भागत गीता का पार्ट करना चाहिए इससे पहले पूल अक्षप से ग्रंध की पूजा करें फिर पार्ट की शुरुवात करें इसके बाद संभव हो तो गीता ग्रंध को बच्चों और लोगों में दान करें अन, वस्त्र, धन का दान भी कर सकते हैं इससे श्रीक्रिश्न अति प्रसल्व होते हैं फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही तमान जानकारियों के लिए चैनल से जुड़े रहें और पोल्ड स्काई को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले इसके लावा और आप क्या नया जानना चाते हैं वो भी हमें कॉमेंट फेक्शन में जरूर बताएं